नमस्ते। तो आज हम रीडिंग करने वाले हैं कि वक्री बुध जो मकर राशि में चल रहे हैं, ठीक है। तो इसका, क्योंकि वक्री बुध जब होते हैं तो बहुत इसका असर होता है, सिर्फ रिश्तों पर ही नहीं, हमारी लाइफ के ऊपर, हमारे जीवन के ऊपर इसका बहुत असर होता है। तो हम देखते हैं कि आपके रिश्ते पर इसका क्या कुछ असर हो सकता है। ये चार फरवरी तक वक्री बुध चलने वाले हैं मकर राशि में, ठीक है। चार फरवरी तक ये जो काल है कि जिसमें बुध अस्त भी रहेंगे और वक्री भी रहेंगे, तो इसका क्या कुछ असर आपके रिश्ते पर हो सकता है, आज हम इसके ऊपर रीडिंग करने वाले हैं। आपको पूरा फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर। ओके, हम स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। ओके, तो वक्री बुध का इस रिश्ते पर क्या असर हो सकता है, देखते हैं। ओके गाइज, सबसे पहले अगर एनर्जी कुछ देखी जाए तो जो बुध का है वो वाणी का, वाणी के देवता है। ओके, तो जो बुध है वो वाणी का कारक है। तो सबसे पहले तो संयम रखना है अपने आप के ऊपर। स्पेशली जो लोग कांटेक्ट में हैं मैं उनके लिए बता दूं कि अगर कोई ऐसी बात छिड़ जाती है, कोई ऐसी गलतफहमियां हो जाती है, तो गुस्से में आकर आपको जो भी आप बोलना चाहते हो, मतलब हो सकता है कुछ लोग यहाँ पर अपने पार्टनर के ऊपर भड़ास निकाले या आपके पार्टनर आपके ऊपर कोई भड़ास निकाले। मे बी बहुत दिनों से जो दिल में संभाल कर रखी है, जो गुस्सा है, ईर्ष्या है, प्यार है, जो कुछ भी है, हो सकता है कि एक दूसरे के ऊपर भड़ास निकाले। तो थोड़ा संयम रखना है अपने वाणी के ऊपर। ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा एनर्जी ऐसी है। कुछ लोग मुझे यहाँ पर ऐसे भी दिखाई दे रहे कि हो सकता है कि आप दोनों के बीच में बहुत ही पेनफुल ब्रेकअप रहा है और आपको अगले ये जो समय है वक्री बुध का, उसमें बहुत मतलब डिप्रेशन सा हल हो सकता है गाइज आपका। आपको एक ऐसा फील होगा कि यार कुछ फ़ायदा नहीं हुआ है। आपको ऐसा फील होगा कि जिससे आपने प्यार किया उसने तो कभी आपकी कदर नहीं की, तो क्या फ़ायदा हुआ ऐसे इंसान के पीछे वक्त बर्बाद करने का। आपको ऐसा भी फील हो सकता है कि सब कुछ जैसे कि ज़िंदगी में तहस नहस हो चुका है, एक इंसान के आने से आपकी ज़िंदगी पूरी बदल चुकी है और बहुत कुछ लॉस आपका हुआ है, ऐसे भी आपको फील हो सकता है आने वाले दिनों में। और सेम एनर्जी मुझे आपके पर्सन की दिखाई दे रही कि उनको भी इमोशनली लॉस बहुत फील होने वाला है। गलती किसकी है ये मायने नहीं रखता, लेकिन लॉस दोनों को भी फील हो रहा है। आपके पर्सन की गलती है तो भी इस इंसान को भी लॉस फील हो रहा है कि उसने आपको खो दिया है। एक ऐसी एनर्जी यहाँ पर है कि बहुत लोग यहाँ पर ऐसी है कि आप दोनों के बीच में बातचीत नहीं हो रही है और जो लोग कांटेक्ट में हैं उनका भी मैं हाल बता दूं कि ऐसा लगता है आप दोनों को कि यार कुछ मिसिंग है, वो पहले जैसे दिन नहीं रहे, वो पहले जैसे बात नहीं रहे। अगले जो कुछ भी ये फोर चार फरवरी तक जो ये समय रहेगा तो कुछ लॉस फील होगा दोनों को भी।
और किसी एक को ऐसा लग सकता है कि सामने वाला जैसे कि धोखा दे रहा है, या तो ये आपकी एनर्जी हो सकती है या आपके पर्सन की। आपको ऐसा फील हो सकता है कि इंसान किसी और से बात करता है, या तो उस इंसान को ऐसा फील हो सकता है कि सामने वाला पर्सन किसी और से बात करे, मतलब आप किसी और से बात करते हो, या तो आपके पर्सन को ऐसी एनर्जी आ सकती है। उस इंसान को बार बार ऐसा फील होगा कि यार मैंने इतना प्यार किया और मेरे ही साथ धोखा, मतलब या तो ये आपकी एनर्जी हो सकती है या तो आपके पार्टनर की। देखो गाइस, जनरल रीडिंग होती है तो वाइस वर्सा हो सकता है, तो आपको रेजोनेट कर लेना है ये किसके साथ मैच होता है। ओके, तो कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आपके पर्सन कुछ गुस्सा, कुछ नाराज़गी आपके ऊपर उतार सकते हैं। अगर आप कांटेक्ट में नहीं हो तो कांटेक्ट में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। जो लोग कई साल हो गए कांटेक्ट में नहीं है वो भी कांटेक्ट में आने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। मे बी कि कोई एक साल से कांटेक्ट में नहीं है, कोई डेढ़ साल से कांटेक्ट में नहीं, ऐसे ऐसे लोग भी कांटेक्ट में आ सकते हैं, क्योंकि इस इंसान के दिमाग में कुछ ऐसे उथल पुथल मचने वाली हैं, कुछ ऐसे सवाल इस इंसान के मन में आने वाले हैं कि जिनके जवाब सिर्फ आपके पास है, और वो इंसान उन सवालों के जवाब पाने के लिए आपकी ज़िंदगी में आएगा। कुछ लोगों के लिए बता दूं कि अगर इस इंसान ने कुछ आपसे उधार लिया है तो वो इंसान वो उधार लौटाने के बहाने से आपकी ज़िंदगी में आएगा और इस रिश्ते की एक नई शुरुआत करने की कोशिश भी करेगा। लेकिन फिर भी फिर भी यहाँ पर उथल पुथल ही मुझे ज़्यादा दिखाई दे रही है। अगर आएंगे तो झगड़े हो सकते हैं, गलतफहमियाँ ज़्यादा हो सकती हैं। कुछ ऐसी एनर्जी है यहाँ पर कि या तो उस इंसान को आपके किसी फ्रेंड के ऊपर शक हो सकता है। अगर आप अपने किसी फ्रेंड के साथ बात करते हो तो उस इंसान को ऐसा लगेगा कि आप उसको धोखा दे रहे हो, या अगर वो इंसान अपने किसी फ्रेंड के साथ बहुत क्लोज है या उससे बातें करता है तो आपको ये एनर्जी फील होगी कि यार इसका ना कोई चक्कर है, ये ना मुझे धोखा दे रहा है। ऐसी कुछ एनर्जी मुझे आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा आ रही है। एक बर्डन के तले, एक बोझ के तले जैसे आप दब जाओगे। आपके पर्सन का ऐसा मानना है कि वो इंसान आपसे प्यार करता है, आप भी उनसे प्यार करते हो, लेकिन जो विश्वास आप दोनों के बीच में होना चाहिए वो विश्वास यहाँ पर कुछ कमी दिखाई दे रही है। और आपके पर्सन का भी ऐसा ही मानना है कि हमें एक दूसरे के ऊपर विश्वास करना चाहिए जो वो खुद भी नहीं कर पाते हैं पूरी तरह से। और आने वाले दिनों में इन मुसीबत का सामना, इन मुश्किलों का सामना आपको करना पड़ सकता है कि या तो वो इंसान शक कर करके झगड़ा करेगा या आप शक कर करके उस इंसान को परेशान कर सकते हो। यहाँ पर अल्फ़ाबेट बने हैं, यू बना है, सबसे पहले यू, एल बना है, टी अक्षर बना है, वाई बना है, S, M, N, okay, I बना है, आई, पी, पी बना है, सी बना है, ओके, यच बना है यहाँ पर, ओके, इतने अल्फ़ाबेट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो गाइज आने वाले दिनों में ये इंसान स्पिरिचुअलिटी की तरफ भी जाएगा। इस इंसान को पता है कि आप बहुत स्पिरिचुअल हो और कहीं ना कहीं आपको एक मिरर भी कर सकता है इंसान, ठीक है। अगर आप स्पिरिचुअल बनोगे तो इंसान स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाएगा, अगर आप पॉजिटिव सोचोगे तो ये इंसान कहीं ना कहीं पॉजिटिव सोचेगा, अगर आप नेगेटिव वे में जाओगे तो फिर इंसान भी नेगेटिव वे में चला जाएगा। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन आने वाले दिनों में आपको ही मिरर करने वाले हैं। प्यार, इस रिश्ते में प्यार की कोई कमी नहीं है, लेकिन झगड़े, फसाद, टेंशन, गलतफहमियाँ ये बहुत ज़्यादा इस रिश्ते पर असर कर रहा है। ये जो चल रहा है बुध का वक्री होना, तो ये ज़्यादा असर करेगा इस रिश्ते पर, ऐसे कि गलतफहमियाँ बढ़ सकती हैं, झगड़े बढ़ सकते हैं। अगर किसी और की वजह से झगड़े लगे हैं तो वो इंसान जिसने झगड़े लगाए थे वो और ज़्यादा कोशिश कर सकता है इस रिश्ते को तोड़ने की, आप दोनों को अलग करने की कोशिश कर सकता है। ऐसे कुछ एनर्जी मुझे आ रही है। लेकिन जब तक देखा जाए यहाँ पर प्यार की बात, तो इस इंसान के दिल में बहुत इमोशंस रहेंगे आने वाले दिनों में, और उतना ही ज़्यादा आप भी उस इंसान के लिए प्यार आपका बढ़ता ही जाएगा। मतलब बाहर से आप दोनों एक दूसरे को कुछ भी दिखाए, लेकिन मन ही मन एक दूसरे के प्रति प्यार बढ़ता ही जाएगा। ऐसी एनर्जी यहाँ पर है ना। आप उस इंसान को भूल पाओगे ना वो इंसान आपको भूल पाएगा। एक एक दिन, एक एक समय, जो एक एक पल काटना मुश्किल हो सकता है आप दोनों को एक दूसरे के बिना। आप दोनों की जमती भी नहीं है, आप दोनों की पटती भी नहीं है। मतलब एक दूसरे के बिना आपका मन भी नहीं लगता है और आप एक दूसरे के बिना रह भी नहीं सकते हो। ऐसे कुछ हालत इस रिश्ते में है। ओके, प्रेगनेंसी यहाँ पर दिखाई दे रही है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे शादीशुदा हो आप दोनों, ठीक है, तो प्रेगनेंसी ऐसी अचानक ये गुड न्यूज़ मिल सकती है कुछ लोगों को, अगर आप शादीशुदा हो, साथ में रहते हो तो। ओके, कुछ लोग तो यहाँ पर ऐसे भी हैं कि अगर आप पिछले छः महीने से बात नहीं कर रहे थे, छः महीने, पिछले छः महीने बहुत ज़्यादा ऐसी एनर्जी है, पिछले छः महीने से अगर आप बात नहीं कर रहे थे तो अचानक आप दोनों की बात हो सकती है। अचानक इंसान ऐसा कोई ऑफ़र लेकर आपके सामने आ सकता है कि आप खुद भी हैरान रह सकते हो। मतलब कुछ लोगों के लिए इंसान इतना ज़्यादा इस एनर्जी में आएगा कि उसको इस रिश्ते में आगे बढ़ना है, ठीक है। ये इंसान जब आपसे बात करेगा तो उसके बाद जो प्रॉब्लम होंगे, जो झगड़े होंगे, जो गलतफहमियाँ होगी वो तो होगी ही, लेकिन इस इंसान का आना आपकी तरफ बहुत ज़रूरी है। बाद में आप उन गलतफहमियों को सुलझा भी दोगे, जो प्रॉब्लम है आप उसमें से बाहर भी निकल जाओगे, लेकिन इस इंसान का आपकी तरफ आना बहुत ज़रूरी है और वो हो सकता है। कुछ लोगों के साथ ये जो दूरियां हैं, जो फासले हैं, आप दोनों के मिटने वाले हैं गाइस। ये बहुत खूबसूरत एनर्जी यहाँ पर है।
गाइस यहाँ पर सांप, स्नेक जैसी एनर्जी है। किसी ने आपके रिश्ते में जहर घोलने की कोशिश की है, किसी ने आप दोनों को दूर करने की कोशिश की है, एक प्यारा रिश्ता किसी से देखा नहीं जाता है। ऐसी एनर्जी यहाँ पर है कि कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपका ही कोई दुश्मन है जिससे रिश्ता देखा नहीं जाता और उसने न जाने इस इंसान को कितनी मनगढ़ंत कहानियाँ बताकर आपके बारे में इतना ज़्यादा निगेटिव बना दिया इस इंसान को कि इंसान कोई एक्शन नहीं ले रहा था पास्ट में। ऐसे बहुत ज़्यादा एनर्जी है। अगर ऐसा कुछ घटित हुआ है, जिनके भी साथ ये मैच होगा, आपके पर्सन की वो गलतफहमी है जिसने उस इंसान को गलत बातें बोली थी, उसका ही जो भांडा है वो फूटने वाला है। जो इस इंसान को आपके बारे में कुछ गलत बता रहा था, इस इंसान को समझ में आएगा कि वो इंसान कितना घटिया है, कितना गलत है, वो इस रिश्ते में कैसे झगड़े लगाने की कोशिश कर रहा है। ये राज खुलने वाले हैं, बहुत सारे राज खुलने वाले हैं। किसी ने अगर झगड़े लगाए तो पता चल जाएगा, किसी ने आपके बारे में कुछ गलत बोला तो आपको पता चल जाएगा। ऐसे ऐसे राज खुलेंगे कि आप खुद हैरान रह जाओगे कि ये क्या हो रहा है, अचानक होगा, सडनली, ठीक है। ये बहुत ही ऐसी एनर्जी यहाँ पर आई है। फोकस करना है अपने पार्टनर के ऊपर, देखते हैं टैरो से क्या कुछ असर होगा बुध वक्री का, ठीक है, देखते हैं। गाइज कुछ लोगों तो विश फुलफिलमेंट होने वाले हैं। सबसे पहला कार्ड बहुत मायने रखता है। जिन इच्छाओं को पूरा करने के लिए आप कब से तरस रहे थे, जिन इच्छाओं को पूरा करने के लिए आप कब से तड़प रहे थे, ये आपकी विश पूरी होने वाली है। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पर्सन की तरफ से आपको गुड न्यूज़ मिलेगी, वो इंसान खुद आपकी तरफ बढ़ेगा। टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। गाइज आपका इंतज़ार भी ख़त्म हो सकता है। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपकी विश फुलफिलमेंट होने वाली है। देखो बॉटम में शादी का भी कार्ड है। कुछ लोगों को कमिटमेंट मिल सकता है, ऐसी एनर्जी यहाँ पर है, ठीक है। टू ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, राशि है एरीज, लियो, सैजिटेरियस। देखो बैलेंस होने वाला है इस रिश्ते में, जस्टिस होने वाला है, न्याय होने वाला है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी हैं कि इस इंसान ने जो भी आपके साथ गलत किया है वो फुल रिग्रेट फील करने वाला है और वो खुद होकर आएगा और आपको जस्टिस देगा। और जैसे कि मैंने candle wax में भी बोला था कि अगर इस इंसान की तरफ आपके पैसे हैं तो ये पैसे लौटाने के बहाने आपकी ज़िंदगी में वापस आएगा। सेम एनर्जी यहाँ पर आ चुकी है। कुछ लोगों के पार्टनर वापस आने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा ऐसी एनर्जी यहाँ पर है गाइस। देखो कॉल मैसेज रिसीव हो सकता है। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपकी अहमियत को इस, इस इंसान ने जाना ही नहीं, आपकी कदर नहीं की, आपको मतलब जो आप इस इंसान के ज़िंदगी में ज़रूरी हो इसको पता भी नहीं था। तो अब ये बुध वक्री जो है, ये जो पीरियड है, इस इंसान को समझ में आएगा कि आपकी अहमियत क्या है, आप कितने ज़रूरी हो उस इंसान की ज़िंदगी में। और बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपके पर्सन का कॉल मैसेज आपको रिसीव होगा, कम्युनिकेशन होगा, और जो लोग यहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहे हो उनके लिए गुड न्यूज़ है कि आपका मैनिफेस्टेशन वर्क करने वाला है। राशि है Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius. Okay, और देखते हैं किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। ये जो पीरियड रहेगा गाइस, ये इंसान देखो नीचे डेथ यहाँ पर का कार्ड दिखाई दे रहा है। देखो ये जो पीरियड है इस इंसान को फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होने वाला है और जितना ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन होगा उतना ही ज़्यादा उसको आपकी तरफ बढ़ने की चाहत बढ़ती जाएगी, इस रिश्ते की एक न्यू बिगनिंग करने की चाहत बढ़ती जाएगी। और देखते हैं क्या होगा। मैंने candle wax में भी बोला था कि कुछ लोगों के झगड़े हो सकते हैं, मनमुटाव हो सकते हैं, या किसी ने अगर इस रिश्ते में झूठ बोला है तो बहुत बड़े बड़े सच सामने आ सकते हैं। अगर किसी ने आप दोनों के बीच में झगड़े लगाकर वो इंसान अगर साइड में हो गया तो ये पता चल सकता है, ऐसे ऐसे राज सामने आ सकते हैं। कुछ लोगों के लिए मैं बता दूं कि दी मून की एनर्जी है तो थोड़ा सावधान रहने के लिए आपको मैंने पहले भी candle wax में भी बोला कि जो बुध होता है वाणी का कारक होता है, तो आपको अपने वाणी पर संयम रखना होगा, नहीं तो झगड़े हो सकते हैं, फसाद हो सकते हैं। तो दी मून की एनर्जी बता रही कि झगड़े हो सकते हैं, तो आपको क्या करना है, अगर कांटेक्ट में है, बातचीत हो रही है तो आपको अपने आप के ऊपर संयम रखना है। और क्या है, कुछ नाराज़गी भी रह सकती है, कंफ्यूजन भी रहेगा, लैक ऑफ क्लैरिटी रहेगी आप दोनों को भी। ये इंसान भी कोई सही डिसीजन नहीं ले पाएगा, कॉल मैसेज करेगा, आपकी अहमियत को समझेगा, लेकिन जो मैंने बोला कि जो जिस वक्त उसको डिसीजन लेना चाहिए वो उस वक्त डिसीजन नहीं ले पाएगा। ऐसा नहीं कि वो आपकी तरफ आएगा नहीं, ऐसा नहीं कि वो आपको कमिटमेंट देगा नहीं, वो सब कुछ करेगा, लेकिन जिस वक्त जो डिसीजन लेना चाहिए वो उस वक्त नहीं ले पाएगा। तो टाइम की बात है यहाँ पर, ठीक है। और बहुत ज़्यादा आपके सपने देखने वाला है आपका पर्सन, बहुत ज़्यादा। और जैसे कि मकर राशि में ही बुध का वक्री होना और यहाँ पर द डेविल का आना, क्या संकेत है ये? बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि अगर आप कभी भी फिजिकल नहीं हुए हो तो इस पीरियड में आप पहली बार फिजिकल हो सकते हो दोनों। ऐसी भी एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है। जो लोग ऑलरेडी फिजिकल रिलेशन में हैं, ये आपका रिश्ता और गहरा हो सकता है और ज़्यादा आप डेट पर जा सकते हो। कुछ ऐसे भी लोग हैं यहाँ पर कि आपको अगर हर किसी के साथ बात रेजोनेट नहीं होगी, अगर आपको पता नहीं था कि इंसान सिर्फ और सिर्फ फिजिकली चाहता है आपको, ये आपसे प्यार नहीं करता, सिर्फ फिजिकल होना चाहता है, आपका इस्तेमाल करना चाहता है। अगर स्पेशली अगर आप एक लड़की है और आपको अभी तक पता ही नहीं था कि इंसान आपका इस्तेमाल कर रहा है, तो ये राज भी आपके सामने आ सकता है कि ये तो प्यार करता ही नहीं है।
हर बात हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन कुछ लोग, किसी के लिए तो ये मैसेज है कि आपके सामने ये सच आ जाएगा कि ये इंसान प्यार नहीं करता है, सिर्फ फिजिकल होना चाहता है, आपका इस्तेमाल करना चाहता है। और जब ये राज, ये जो सच्चाई आपके सामने आएगी तो आप अलर्ट हो जाओगे। ये भी यहाँ पर एनर्जी है। और जो लोग कभी भी आप दोनों फिजिकल हुए नहीं हो, एक दूसरे से इतना ज़्यादा प्यार करते हो, saccha pyaar करते हो, तो आप फिजिकल हो सकते हो। ऐसी घड़ी आ सकती है कि आप दोनों एक दूसरे के हद से ज़्यादा करीब आ सकते हो। ओके, तो जिनको ये नहीं करना है ऐसा कुछ, आपको अलर्ट रहने की आवश्यकता है, सावधान होने की आवश्यकता है। ऐसी घड़ी आप दोनों के बीच में आ सकती है। ओके, और क्या है देखते हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए। फॉरगिवनेस, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपको इस इंसान को माफ़ करने की आवश्यकता है। अगर कोई ऐसा है जो इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहता है और इस इंसान ने जो गलतियाँ की है उसके लिए माफ़ भी नहीं कर रहे हो, तो देखो गाइज, अगर आप माफ़ ही नहीं करोगे तो फिर रिश्ता आगे कैसे बढ़ेगा। तो जो कुछ इस इंसान ने गलतियाँ कर दी है, अगर वो माफ़ करने के लायक है तो आपको ईश्वर कहते हैं कि उस इंसान को माफ़ कर दो। और माफ़ करने वाला कभी भी छोटा नहीं होता, माफ़ करने वाला हमेशा बड़ा होता है। देखो प्लानिटरी साइकिल, बुध का वक्री होना और यहाँ पर जो प्लानिटरी साइकिल है गाइस, बहुत ज़्यादा असर हो सकता है। सिर्फ आपके प्यार में नहीं तो आपके ओवरऑल लाइफ में बहुत असर हो सकता है इस बुध का वक्री होना, क्योंकि ग्रहों की हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर ग्रहों का ही काड़ा है। कुछ लोगों के लिए तो एक जैसे कि आपकी साइकिल कंप्लीट हो चुके हैं कार्मिक और एक, एक नेक्स्ट साइकिल स्टार्ट हो सकती है। ये बुध का वक्री होना, ये समय आपकी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस लेकर आ सकता है, बदलाव लेकर आ सकता है। ग्रेटिट्यूड सेंड करना है आपको और विश्वास रखना है कि भगवान ईश्वर आपको वो सब कुछ देंगे जो आप चाहते हो। गाइस, कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि आपको बहुत कुछ ईश्वर ने दिया है, लेकिन आप कभी भी किसी बात के लिए ग्रैटिट्यूड नहीं शो करते हो। तो देखो गाइस, आपको ग्रैटिट्यूड तो सेंड करना होगा यूनिवर्स में, क्योंकि जो आज आपके पास है दूसरे लोगों के पास उतना भी नहीं है। तो जो आपके कर्म से हो या जो आपके नसीब से हो, जो आपको मिला है, उसके लिए आपको ग्रैटिट्यूड सेंड करना है और विश्वास रखना है भगवान के ऊपर, अपने प्यार के ऊपर कि जो भी होगा आपके भले के लिए होगा। तो इस फेथ के साथ आपको आगे बढ़ना है। और क्या है, सर्विस, जो भी जॉब के लिए ट्राई कर रहे हो तो बहुत चांसेस है कि जॉब लग सकती है आपको। जो कुछ भी आप काम कर रहे हो वो आपको पूरे ध्यान से, पूरे मन लगा कर करना है। एंजल की ब्लेसिंग्स आपके ऊपर हमेशा है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है।
खुशियाँ भी आएगी आपकी ज़िंदगी में, बस आप अपना जो भी काम कर रहे हो पूरे दिल से करना है आपको। जस्टिस भी होगा आपके साथ, जिस जस्टिस का आप इंतज़ार कर रहे थे, आपको खुद को हील करना बहुत ज़रूरी है, ओके। तो जिस जस्टिस का, जिस न्याय का आप इंतज़ार कर रहे थे, बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि अब आपके साथ वो जस्टिस, वो न्याय होने जा रहा है। खुद को हील करना ये ज़रूरी है। आप बहुत भोले इंसान हो, बहुत ही ज़्यादा भोले। आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाया गया है, किसी ने आपके भोलेपन का फ़ायदा उठाकर आपके साथ धोखा किया है, या आने वाले समय में ये हो सकता है, या ध्यान रखना है, ख्याल रखना है अपने आप का, ओके। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।